Hello my dear students, welcome to Dream Classes. आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। और आज बहुत ही स्पेशल क्लास हम आपके लिए लेकर आए हैं। 15 अगस्त और भारत का ये स्वतंत्रता दिवस आज के दिन मनाया जाता है और आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ आज के दिन की। और आज स्पेशल हम आपके लिए लाइव आए हैं और बिल्कुल आज का क्लास सुपर डुपर क्लास होने वाला है, क्योंकि आज के क्लास में ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो साधारणतः फंसना ही फंसना है तय बंदर वाले गणित के प्रश्न की। एक पॉल है, एक पॉल पर एक बंदर पहले 10 फीट चढ़ता है, फिर अगले मिनट में वो 2 फीट नीचे उतर जाता है। अगर पॉल की लंबाई 200 मीटर है तो बंदर को कुल कितना समय लगेगा? इस तरह से संबंधित प्रश्न हम आपके लिए लेकर आए हैं। Very good morning, good afternoon भी कह सकते हैं। वेरी गुड आफ्टरनून, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ड्रीम क्लासेस में। मैं राहुल सर आप सभी का तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन करना चाहता हूं, स्वागत करना चाहता हूं। चलिए बहुत बढ़िया, कैसे हैं आप सभी लोग? रूपा, गुलशन, नाट्य, अंजिता, गुलशन, सभी का वेलकम है ड्रीम क्लासेस में। जल्दी जल्दी से हमारे साथ कनेक्ट हो जाइए, जुड़ जाइए। तैयार हैं आप सभी लोग? जी गुलशन, बहुत बढ़िया, वेलकम है आपका। तैयार हैं? रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। और थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, तुझे मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। चलिए इन्हीं चंद लफ्जों के साथ अपनी क्लास की शुरुआत करते हैं। बंदर वाले सवाल, और पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, अगर आपसे बनते जाए तो चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर रखा हुआ है, बिल्कुल निसंदेह आप उत्तर दे सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है। और अगर नहीं बने तो एक पेन और पेपर लेकर बैठिए और ध्यानपूर्वक एकदम विनम्रता से आज के क्लास को आप अटेंड करिए। और यकीन मानिए एक नई, एक एक स्पेशल ऊर्जा का संचार हम आपके अंदर करेंगे, आपके अंदर एक बेहतर कॉन्सेप्ट प्रोवाइड करेंगे जो आपके आने वाले जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हैं उसके लिए मददगार साबित होगा। चलिए बिल्कुल क्लास को अटेंड करिए, कहीं मत जाइएगा, दस से बारह क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आए हैं और सभी अलग अलग टाइप के अलग अलग कॉन्सेप्ट से बनेगा और बिल्कुल एक बेहतर, एक ऐसा कॉन्सेप्ट हम आपको देंगे जिससे आप इस तरह, ये जो टॉपिक आपको दिख रहा है बंदर वाले प्रश्न, ये ज़िंदगी में दोबारा कभी नहीं छूटेगा। ये जो बंदर वाले गणित के धाकड़ प्रश्न है, ये दोबारा गणित कभी भी आपका नहीं छूटेगा, इसकी गारंटी हम लेते हैं। चलिए, पहला सवाल, एक पचास मीटर ऊँचे खंभे पर एक बंदर एक मिनट में, ध्यान से देखिए, एक मिनट में पाँच मीटर चढ़ता है और दूसरे मिनट में दो मीटर फिसल जाता है। तो खंभे के सिरे पर पहुँचने के लिए बंदर को कितना समय लगेगा? चार विकल्प 21 मिनट 11 मिनट 41 मिनट और 31 मिनट। आप लोग, नहीं नहीं, टाइपिंग मिस्टेक नहीं है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। एक 50 मीटर ऊँचे खंभे पर 50 मीटर खंभे पर एक बंदर एक मिनट में पाँच मीटर चढ़ता है और दूसरे मिनट में दो मीटर नीचे। अच्छा सफलता बैच पर 50 परसेंट का डिस्काउंट है ड्रीम क्लासेस के ऑफिशियल एप्लीकेशन पे। आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं मैथ और रीजनिंग। चलिए, इस प्रश्न के बाद हम सफलता बैच पे थोड़ा सा डिस्कस कर लेंगे। देखिए, मान लीजिए कि ये 50 मीटर का एक खंभा है, यहाँ ज़ीरो मीटर से, ज़ीरो मीटर से आपको बंदर को कहाँ तक चढ़ना है जी? 50 मीटर तक। मान लीजिए ये 50 मीटर का एक खंभा है। अब देखिए कंडीशन क्या हो रहा है, बंदर के साथ क्या कंडीशन बन रहा है, कुछ इस तरह से। बंदर का कंडीशन देखिएगा, ठीक है। मैं आपको, मैं भले ही आज आराम से पढ़ाऊं लेकिन एक बेहतर कॉन्सेप्ट दूँगा, ठीक है। बंदर कर क्या रहा है, पहले मिनट में बंदर के साथ क्या कंडीशन बन रहा है सर? पहले मिनट में बंदर जो है एक मिनट में करे पचास मीटर ऊँचे खंभे पर एक बंदर एक मिनट में पांच मीटर चढ़ता है। देखिए पांच मीटर चढ़ना यानी एक मिनट में वो पांच मीटर चढ़ा। बिल्कुल आराम से समझिए, आराम से सीखिए। पहले मिनट में वो पांच मीटर चढ़ता है और दूसरे मिनट में यानी एक मिनट और लेता है, दूसरे मिनट में यानी एक और मिनट में वो क्या करता है कि दो मीटर नीचे फिसल जाता है। अच्छा दो मीटर नीचे फिसलना यानी सरक जाता है। सरकता क्यों है? क्योंकि उसको पॉल की ऊपर वाला शीर्ष वो नहीं पकड़ पा रहा है। तो कंडीशन यही हो रहा है बंदर के साथ, ये कुछ शर्तें हैं, ये कुछ कंडीशन है जो आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है कि एक बंदर को 50 मीटर का एक पॉल क्रॉस करना है। पहले मिनट में वो क्या कर रहा है कि पांच मीटर चढ़ना, चढ़ना यानी ऊपर विकास करना, यानी जो चढ़ने की बात हो उसको हम प्लस में लेंगे, फिर वो फिसल जा रहा है। आप ही सोचिए पांच रुपया कमा के दो रुपया गवा दिया आपने, तो आपके पास बचे कितने? तीन। तो वो पांच मीटर चढ़ा पहले मिनट में और अगले मिनट में दो मीटर फिसल गया, तो टोटल कितना टाइम लगा बंदर को? कहेंगे सर बंदर के साथ कंडीशन ये हुआ कि उसने दो मिनट में कुल कितनी चढ़ाई की, पांच में से तीन गया, तीन मीटर की चढ़ाई की। यस या नो?
यहाँ तक सब लोग सहमत हैं कि बंदर को चढ़ना है 50 मीटर का एक पॉल, वो पहले मिनट में 5 मीटर चढ़ा और अगले मिनट में 2 मीटर फिसल गया, तो प्लस फाइव माइनस टू, ठीक है, तो प्लस फाइव माइनस टू यानी टोटल उसने 2 मिनट लिया और 2 मिनट ने उसने दो मिनट, दो मिनट में उसने अपने लक्ष्य को, अ, 3 मीटर चढ़ाई की। अब ध्यान से समझिएगा, 2 मिनट में 3 मीटर, इस बात को ध्यान, ये, ये क्लियर है, इस बात को आप समझ सकते हैं कि बंदर ने 2 मिनट में कुल कितनी चढ़ाई की, 3 मीटर की चढ़ाई की। अब देखिए समझिए कॉन्सेप्ट। अब करना क्या है कि एक छोटा सा रूल मैं आपको बताऊंगा। रूल ये कहता है कि आपको चढ़ना कितना है सर जी, पहले स्टार्टिंग, स्टार्टिंग लक्ष्य, ठीक है, स्टार्टिंग वाला टारगेट। अब देखिए स्टार्टिंग टारगेट क्या होना चाहिए, आप एक रूल के अकॉर्डिंग चलिए, मैं यहां पे लिखता हूं, ठीक है। आपका लक्ष्य कितना है, आपका लक्ष्य है सर जी 50 मीटर हमें चढ़ना है, लेकिन, लेकिन आप एक नया लक्ष्य बनाइए पहले। कहिए सर वो क्या है, नया लक्ष्य क्या और वो कैसे बनेगा। नया लक्ष्य में हम आपको एक छोटा सा रूल सिखाएंगे। रूल क्या है कि 50 मीटर आपको चढ़ना है, लेकिन, लेकिन किंतु परंतु वो आ गया बीच में, लेकिन हुआ क्या कि 50 मीटर में वो बंदर चढ़ कितना सकता है एक छलांग में। यहां देखिए सर, एक छलांग में बंदर 5 मीटर चढ़ सकता है। तो हमारा जो नया लक्ष्य होना चाहिए वो जो, जो चढ़ने वाला जो छलांग है उसको अभी कुछ ही कुछ क्षणों के लिए घटा दीजिए। कहिएगा सर ऐसा होता है? बिल्कुल होता है। तो आप क्या कर दीजिए, 50 में 5 घटा दीजिए, अब आपका नया लक्ष्य कितना रह गया? कहेंगे सर नया लक्ष्य रह गया 45 मीटर। बहुत सिंपल प्रोसेस है, ये जानबूझकर मैंने ऐसा किया, क्यों? एक छोटा सा रूल है उसके अकॉर्डिंग मैं बताऊंगा। लक्ष्य था 50 मीटर का, हमने नया लक्ष्य बनाया जिसमें उस, उस टारगेट को हमने माइनस कर दिया जिस टारगेट को बंदर एक छलांग में चढ़ सकता है। तो एक छलांग में बंदर मात्र मैक्सिमम 5 मीटर का ही छलांग मार सकता है। अच्छा वो फिसल क्यों रहा है? क्योंकि वो ऐसे पकड़ नहीं पा रहा है, इसलिए ऐसे फिसल रहा है। जब तक ये सिरा नहीं पकड़ाएगा ना तब तक बंदर फिसलते रहेगा। तो अब देखिए आपका नया लक्ष्य है 45 मीटर। अब देखिए बंदर 2 मिनट में कितना मीटर? कहेंगे सर 2 मिनट में 3 मीटर चढ़ता है। अभी उसको कितना चढ़ाना है? 50? नहीं नहीं, अभी उसको सिर्फ 45 चढ़ाइए। तो दो मीटर, दो मिनट में 45, 3 मीटर, तो 3 को हम कितना से गुना करें? 2 में 3, 4 में 6, ऐसे करते चलिएगा। तो ऐसा करिए ना कि 15 मिनट, 15 से इधर गुना कर दीजिए, डायरेक्ट 45 मीटर हो जाएगा। तो जब 15 से उधर से गुना करिएगा ना, तो 15 से गुना आपको इधर भी करना पड़ेगा, यानी 15 दूनी 30 मिनट में बंदर चढ़ेगा 15 तिया 45 मीटर। हिंदी में लिख देता हूं मैं, बहुत अच्छा समझ में आएगा आपको। अब देखिए समझिए इस चीज को। अब ये बंदर यहां से यहां तक गया 45 मीटर, और 45 मिनट में बंदर ने समय लिया 30 मिनट। कितना बंदर ने समय लिया सर जी? 30 मिनट। अब देखिए एक जो कॉन्सेप्ट हम आपको बताना चाहेंगे, ये हमने माइनस क्यों किया ये आप समझिए। अभी आपको क्या समझ में आया सर? आपको हमें अभी क्या निकला आपको कि सर बंदर ने 30 मिनट लिया और बंदर ने मार दिया 45 मिनट का लक्ष्य। जब दो में तीन हो सकता है तो यानी डेढ़ गुना, दो में तीन, चार में छः, छः में नौ, ऐसे करते चलिएगा, यानी पंद्रह से इधर की है, पंद्रह से इधर, तो तीस मिनट में पैंतालीस मीटर। अब देखिए बंदर यहाँ पे ऑलरेडी आ चुका है, कितने मिनट में? तीस मिनट में। कितना दूरी? पैंतालीस मिनट। अब बंदर क्या करेगा, यहाँ से एक बड़ा सा छलांग मारेगा, और वो मैक्सिमम कितना मीटर का छलांग मार सकता है सर? मैक्सिमम पांच मार सकता है, उससे कम नहीं। और यहां से एक लंबा सा, यहां सा एक पांच मीटर का छलांग मारेगा, और छलांग मारने के बाद ये वाला जो पोर्शन है, देखिए मैं गोल कर रहा हूं जी, point to be noted my dear student, ये वाला जो पोर्शन है बिल्कुल ऐसे पकड़ लेगा, और जब ये वाला पोर्शन ऐसे पकड़ेगा तो नीचे फिसलने की, नीचे फिसलने का कोई डर नहीं, ठीक है, नीचे फिसलने का कोई डर नहीं। यानी 30 मिनट तो, और अच्छा पांच मीटर के छलांग में कितना मिनट लगेगा? एक मिनट लगेगा, यानी 30 मिनट उसने पहले ले रखा था, अब एक मिनट और लेगा। 31 मिनट में बंदर कितने लंबे पथ को कर लेगा जी? 50 मीटर लंबे। नहीं नहीं 32 नहीं होगा, क्योंकि जब वो जब वो ऊपर वाला सिरा पकड़ लेगा ना तो फिसलने का डर नहीं है। यानी ये माइनस टू इसलिए नहीं होगा क्योंकि वो ऑलरेडी ऊपर वाला सिरा पकड़ लेगा। यानी पैंतीस और एक, इकतीस मिनट में बंदर 50 मीटर लंबे लक्ष्य को पार कर लेगा। एक बार सभी स्टूडेंट बोल देंगे कि क्या आप इस प्रश्न को सीख चुके हैं, हाँ या ना? देखिए हमें फॉर्मूला फॉर्मूला पे उतना पसंद नहीं है, ठीक है, हम आपको कॉन्सेप्ट देना चाहते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते हैं। एक बच्चे ने लिख रखा है गोविंद ने H minus C by J into two plus one, भाई वो कोई काम का नहीं है, ठीक है। मैं आपको बता रहा हूँ ना, एक कॉन्सेप्ट मान लो अगर किसी को समझाना रहता तब भी उसको यही बोलोगे H minus C by J कर दो ना। एक बेहतर एक कॉन्सेप्ट आपको, सभी स्टूडेंट एक बार रिप्लाई करिए, समझे या नहीं, बस यस या नो करिएगा, यस या नो से यस या नो। जल्दी जल्दी वीडियो को शेयर करके लाइक का बटन दबाइए, ये आपकी जिम्मेदारी और आपका कर्तव्य है। यस या नो, बहुत बढ़िया। नहीं समझे तो कोई बात नहीं, आप नो भी लिख सकते हैं, लेकिन आप एक बार रिप्लाई जरूर करिए। हर स्टूडेंट का हक है रिप्लाई करना। यस या नो जल्दी बताओ, समझे या नहीं समझे, जल्दी, I am waiting.
अच्छा एक बार और समझाना है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। ऐसा करते हैं, अगले प्रश्न को एक बार फिर से समझाने की कोशिश करते हैं। फिर 10 से 12 प्रश्न भी तो पहला ही है। ठीक है, नाइन्टी, सर एक बार 80% स्टूडेंट यस बोल रहे हैं, लेकिन 20% स्टूडेंट अभी भी कह रहे हैं कि सर वन मोर। कोई बात नहीं, वन मोर नहीं, वन टेन। अभी 10 प्रश्नों को डील करना है, अभी तो सिर्फ पहला है, अभी तो शुरुआत ही हुई है, अभी तो पूरा इम्तिहान बाकी है, ठीक है। चलिए, जिन बच्चों को इस प्रश्न में समझ नहीं आया है वो अगले प्रश्न को देखिएगा, ध्यानपूर्वक देखिएगा। अगर आसपास कोई टीवी चल रहा है, कोई रेडियो चल रहा है, आसपास कोई गेम चल रहा है या कुछ भी बैकग्राउंड नॉइज है, वहां से आप हट जाइए, क्योंकि ये इस पर बहुत असर पड़ेगा। ये प्रश्न है बहुत शानदार, ठीक है। वेरी गुड आफ्टरनून, नमस्कार। तो सभी अभी सफलता बैच, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ड्रीम क्लासेस ऑफिशियल, आप लोग टेलीग्राम हमारे साथ ज्वाइन करिए ना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन करिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है। वहां पे जो भी लाइव क्लास है, वहां पे भी जो भी क्लासेस होती है, सबका लिंक वीडियो के, सबका लिंक वहां पे भेजा जाता है टेलीग्राम पे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और नहीं तो टेलीग्राम पे आप हमारे चैनल का नाम सर्च करिए, ड्रीम कॉम्पिटेटिव क्लासेस मिलेगा, ज्वाइन का बटन जरूर दबाइएगा, ठीक है। चलिए दूसरा सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर। चलिए फिर से, अब देखिए थोड़ा सा लेवल बढ़ गया है क्वेश्चन में, अब मिनट और सेकेंड की बात हो रही है। धीरे धीरे एक बेहतर कॉन्सेप्ट हम देने की कोशिश करेंगे, आप बिल्कुल भी परेशान नहीं हो। बाबू अभी हमारे पास इंग्लिश मीडियम के क्वेश्चन नहीं है मिथुन, जब हमारे पास अवेलेबल होंगे तो हम आपके लिए इंग्लिश मीडियम में भी प्रश्न लेकर आएंगे। फिलहाल जो है हमारे पास हम उसी के ऊपर करेंगे डिस्कस मिथुन, तो आप बार बार कमेंट ना करें, ठीक है। अगर हमारे पास रहेगा, अब हमारी, अब हम टीम को बोलेंगे कि अब वो प्रश्नों को हिंदी और इंग्लिश को साथ में लेकर आएँ। खुश? अब अगली जो भी हमारी क्लासेस होगी, हम बच्चों को, जो हमारी टीम है, एक्सपर्ट टीम जो हमें टाइपिंग करके देती है क्वेश्चन, उन्हें हम बोल देंगे कि भाई हिंदी और इंग्लिश दोनों में कर दो। चलिए दूसरे प्रश्न की ओर बात करें कि एक बंदर पहले 10 मीटर चढ़ता है और दूसरे मिनट में 4 मीटर फिसल जाता है, तो 90 मीटर ऊंचे खंभे को चढ़ने में, देखिए लक्ष्य क्या है जी, लक्ष्य है 90 मीटर का खंभा, ये 0 मीटर है और 0 से कहां तक चलना है, 90 मीटर का लक्ष्य है, ठीक है, 90 मीटर का लक्ष्य है। और कंडीशन क्या बन रहा है बंदर के साथ, मैं कंडीशन को यहां पे लिख देता हूं। बंदर की, बंदर के साथ क्या हो रहा है, बंदर के साथ हो क्या रहा है, पहले हम इसके ऊपर डिस्कस करते हैं। देखिए पहले वो एक मिनट में क्या कह रहा है कि वो 10 मीटर चढ़ रहा है, 10 मीटर चढ़ना यानी प्लस टेन, नहीं सॉरी पहले वो बंदर दस मीटर चढ़ रहा है, यानी पहले दस मीटर प्लस टेन, है ना, दस मीटर चढ़ता है, फिर अगले एक मिनट में वो क्या हो रहा है कि चार मीटर फिसल जाता है। तो चार मीटर फिसलना यानी माइनस फोर मीटर, यानी वो बंदर टोटल कितना टाइम ले रहा है? सर जी टोटल दो मिनट का टाइम ले रहा है। कितना टाइम ले रहा है जी? टोटल दो मिनट का टाइम ले रहा है। और दो मिनट में वो कर क्या रहा है? दस चढ़ना और चार फिसलना। कितना? दस में से चार गया। सर जी दो मिनट में बंदर छह मीटर का छह मीटर की दूरी तय कर रहा है। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे सभी को, ठीक है। तो बंदर की शर्तें कुछ इस तरह से है कि वो पहले मिनट में दस मीटर चढ़ रहा है और अगले जस्ट एक मिनट के बाद चार मीटर फिसल रहा है। तो टोटल उसने दो मिनट लिया। समय तो भाई रुकता नहीं है ना, समय तो हमेशा जुटेगा। तो वन वन टू मिनट और दो मिनट में छह मीटर का छलांग। लक्ष्य क्या है बंदर का? अगर यहां बात करें सर जी लक्ष्य है, नहीं तो यहां पे लिख देते हैं, बंदर का लक्ष्य क्या है? सर जी बंदर का लक्ष्य है नब्बे मीटर। देखो नब्बे मीटर का ऊंचा खंभा पार करना है, नब्बे मीटर का लक्ष्य है, लेकिन हमने बोला कि एक नया लक्ष्य बनाइए और उस नया लक्ष्य में जो बंदर का छलांग मारने की कैपेसिटी है उसको घटा दीजिए। तो आप कर दीजिए नया लक्ष्य, नया लक्ष्य। अब देखिए नया लक्ष्य कितना, नब्बे में से दस गया, आप अस्सी मीटर तक का लक्ष्य रखिए। अच्छा थोड़ा एक दो आगे पीछे भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, परेशान मत होइएगा। अब देखिए कि आपका बंदर दो मिनट में, देखिए कंडीशन, दो मिनट में कितना, छह मीटर की छलांग को मारता है। तो अब आपको अस्सी के करीब लेकर जाना है इस छह को, तो बारह से गुना करेंगे तो बहत्तर, पंद्रह छक नब्बे, पंद्रह तो कर नहीं सकते, चौदह चक चौदह पच्चीस सत्तर, चौदह छक चौरासी, अच्छा बारह तेरह छक अठहत्तर ही हो जाएगा ना, अस्सी या उसके आसपास आप ले जा सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो आप ऐसा करिए ना, चौदह से गुना करिए, कहिए सर तेरह से कहीं नहीं किए, तेरह छक अठहत्तर भी तो हो सकता था, अठहत्तर अस्सी से थोड़ा कम हो जाता तो ज़्यादा लंबा, क्योंकि फिर तो वो छलांग मार ही सकता है ना। देखिए अठहत्तर अगर करते तो उसके पास लक्ष्य कितना रहता, बारह मीटर का, और वो मैक्सिमम दस ही मीटर का छलांग मार सकता है ना, तो अठहत्तर दस अठासी होता, फिर वो फिसल जाता। समझिए इस चीज़ को, हमने तेरह छक अठहत्तर क्यों नहीं किया, क्योंकि तेरह छक अठहत्तर नब्बे मीटर का उसका टारगेट है, अठहत्तर होता तो अभी उसके पास बारह नहीं, दस नहीं बारह बचता, तो अठहत्तर के बाद फिर एक छलांग मारता तो अट्ठासी पे जाता और फिर चार फिसल के चौरासी पे आ जाता। इसलिए हमने तेरह से गुना ना करके चौदह से गुना कर दिया। तो चौदह से गुना आप इधर भी करिए, चौदह दूनी अट्ठाईस मिनट में चौदह पच्चीस सत्तर, चौदह छक चौरासी मीटर का वो डिस्टेंस तय कर चुका है।
ध्यान से समझिएगा। अब देखिएगा, समझिए इस चीज को। अब 28 मिनट में उसने कितना तय किया सर जी? उसने 28 मिनट में चौरासी मीटर का तय किया। तो आपके मन में ये भी चल रहा होगा कि अभी एक और छलांग मरवाइए ना सर, दस मारेगा छः फिसलेगा। तो एक बताइए आप एक बात कि इसको मारना कितना है। ये देखिए, ये यहाँ तक चल चुका है जी, चौरासी मीटर का ये छलांग मार, चौरासी मीटर की ये दूरी, सॉरी मिनट नहीं, चौरासी मीटर, चौरासी मीटर, ये चौरासी मीटर का दूरी तय कर चुका है कितने मिनट में? 28 मिनट में। लेकिन अब आपके मन में आ रहा होगा कि सर ऐसा करिए ना कि अब 6 मीटर बचिए रहा है तो वो छलांग 10 वाला मरवा दीजिए, चार वाला फिसल जाएगा 6। तो आप बताइए कि अठा चौरासी से अगर वो 10 मारेगा तो चौरासी से 10 चौरानवे हो जाएगा, तो आसमान में उड़ने लगेगा, तो फिसलेगा कहाँ से? यानी उसको जब भी मरवाना है, अभी आराम से शांतिपूर्वक, उसको जब भी मरवाना है तो छह मीटर का ही छलांग मारेगा। अब देखिएगा कि बंदर मार सकता है कितना मीटर का छलांग। सर बंदर मार सकता है दस मीटर का छलांग, और दस मीटर का छलांग वो कितने देर में मार सकता है? एक मिनट में। या सीधे सीधे कहिए कि दस मीटर की दूरी कितने देर में तय करता है? एक मिनट में। तो आप ही बताइए कि अब बंदर को अट्ठाईस मिनट में चौरासी मार चुका है, तो अब छह ही मीटर का मरवाना है जी, तो हम कहेंगे कि साठ मिनट में, या ऐसे कहेंगे कि दस मीटर का छलांग मारने में बंदर को लग जाता है साठ मीटर, नहीं माफी चाहेंगे, साठ सेकेंड। तो आपको एक मीटर का छलांग मरवाना है तो साठ बटे दस, लेकिन आपको एक मीटर नहीं चौरासी से छह मीटर का छलांग मरवाना है, तो आप देख लीजिए कि छह मीटर का छलांग मरवाने में, छह मीटर का छलांग मरवाने में साठ बटे दस गुने छह करेंगे, जीरो से जीरो, कितना सेकेंड? छत्तीस सेकेंड यहां से यहां तक जाने में इसको लग जाएगा जी। कितना सेकेंड? छत्तीस सेकेंड। ऑलरेडी ये अट्ठाईस मिनट ले चुका है, अब इसको टोटल कितना लग जाएगा? टोटल लग जाएगा अट्ठाईस मिनट। ये छत्तीस सेकेंड किसके लिए? चौरासी से नब्बे तक जाने में, छह मीटर में, क्योंकि फिसलेगा कहां से आप ही बताइए। अब आपका लक्ष्य इतना है और आपका कैपेसिटी इतना है, तो क्या इतना उछल जाइएगा कि लक्ष्य तक ही थोड़ा सा प्रिडिक्स वाले से उछल जाइएगा? ठीक है, अगर इतने में भी समझ में नहीं आ रहा है तो आराम से पढ़ते रहिएगा पूरा क्लास। ठीक है, अट्ठाईस मिनट और ये छत्तीस सेकेंड और ले लेगा। आपका उत्तर कौन सा हो गया? ये आपका ए नंबर राइट आंसर है जी। इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो गया? A is the right answer of this question. समझ में आया? अब बताइएगा हाँ या ना। लक्ष्य रहेगा छह मीटर का तो क्या दस मीटर का उछल जाइएगा कि छह तक ही जाना है जी? शेयर नहीं कर रहे हैं आप लोग, समझ में आ रहा है हाँ या ना? समझ में आ रहा है? बस यस या नो।
समझ में आया? क्या बात है, बहुत बढ़िया। अभी जिनके भी डाउट्स हैं वो करते रहिए लाइव क्लास को, आज करते रहिए। अरे एक नहीं तो दो, दूसरा नहीं तो तीसरा क्वेश्चन में समझ में तो आना बिल्कुल तय है, कोई डाउट की बात नहीं है। जी मोहम्मद शान को ब्लॉक कर दीजिए, ठीक है। हाँ अभी करिए। भाई तुम्हारे ऐसे ऐसे ना दो चार को पैरों के तले रखते हैं, ठीक है। तमीज रखा करो लाइव क्लास में, यहाँ कुछ नहीं चलेगा, ठीक है। जिसको नहीं पढ़ना है वो बिल्कुल जा सकता है, लेकिन हम अपने रुबाब में ही रहेंगे, ठीक है। हाँ जी, हेल्पलाइन नंबर पे संपर्क करिए सफलता बैच के लिए, six two double zero seven three three eight five eight, ठीक है। और किसी को बोलना है? ब्लॉक हो गया जी, बिल्कुल पता ही नहीं था, मैं तो कमेंट देख ही नहीं रहता, मैंने अभी ध्यान दिया। भाई मिथुन, अब आप मैसेज मत करो दोबारा, मैंने बोल दिया कि लाइव क्लास इंग्लिश मीडियम के लिए अगले नेक्स्ट टाइम में हम ध्यान देंगे। चलो बनाओ। तीसरा सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर चार विकल्प के साथ और उत्तर आपके पास है। बहुत जल्द हम लोग टाइम टेबल बना रहे हैं आपकी क्लास के लिए। और अच्छा, आपको क्या लगता है जीडी का बैच एप्लीकेशन पे लाना सही रहेगा या यूट्यूब पे? जीडी की पूरी तैयारी एसएससी जीडी 2022 जो अक्टूबर नवंबर में फॉर्म आने वाला है, उसका बैच यूट्यूब पे लाना सही रहेगा या एप्लीकेशन पे? जल्दी उत्तर दीजिए, जल्दी उत्तर करें। अच्छा, मतलब सभी लोग फ्री में ही पढ़ना चाहते हैं। <laughs> अच्छा।
चलिए पहले इस प्रश्न पे देखते हैं। बहुत कम बच्चों ने अप्लाई दिया, लगता है नहीं मन है पढ़ने का। लक्ष्य क्या है जी? 45 मीटर का एक खंबा है, बहुत आसान है। कितना मीटर का है ये? Zero to forty five metre, ठीक है। 45 मीटर का ये खंबा है और अच्छा पहले इस प्रश्न को कर लेते हैं, ठीक है। एक बंदर 45 मीटर ऊंचे खंबे पर चढ़ने का प्रयास करता है, पहले मिनट में 15 मीटर चढ़ता है। तो कंडीशन क्या हो रहा है कि वो एक मिनट में 15 चढ़ रहा है, प्लस फिफ्टीन, फिफ्टीन मीटर, और अगले एक मिनट में वो कितना फिसल रहा है जी? 12 मीटर फिसल रहा है, यानी माइनस ट्वेल्व मीटर, यानी वो टोटल उसके साथ दो मिनट में तीन मीटर का ही काम हुआ। लीजिए, ये तो आसान हो जाएगा मेरे हिसाब से ये प्रश्न। इस दर से वो कितनी, वह कितनी देर में खंभे के शीर्ष पर चढ़ेगा? अच्छा, तो मैंने क्या बोला कि आ, ओके, दो मिनट में तीन मीटर, यही है ना? दो मिनट में तीन मीटर, तो दो मिनट में तीन मीटर। अब क्या करते हैं, बन रहा है सबसे? ओके ओके, ऐसा करते हैं दस से गुना इधर करते हैं, दस से गुना इधर करते हैं, दस दूनी बीस मिनट और बीस मिनट में तीस मीटर, ठीक है। अब ये बंदर क्या करेगा कि एक छलांग मारेगा, ठीक है। मैंने उस लक्ष्य को इसलिए कम कर दिया क्योंकि नया अगर लक्ष्य पैंतालीस है, ठीक है, लक्ष्य पैंतालीस है तो नया लक्ष्य क्या होना चाहिए? पैंतालीस में जो, जो चढ़ने वाला कितना पंद्रह मीटर है, तो नया लक्ष्य है तीस मीटर का, ठीक है। तो दो मिनट में तीन मीटर, तो बीस मिनट में तीस मीटर, ठीक है। अब ये क्या करेगा कि बीस मिनट में यहाँ तक मान लीजिए कि तीस मीटर है, ये पहुंच चुका है कितने मिनट में? बीस मिनट में। अब ये क्या करेगा कि यहाँ से एक छलांग मारेगा और वो मैक्सिमम पंद्रह मिनट मीटर का ही छलांग मार सकता है, और तीस से पैंतालीस तुरंत हो ही तो जाएगा, यानी फिर एक मिनट लगेगा और एक मिनट में कितना मीटर चढ़ जाएगा? पंद्रह मीटर। देखिए पंद्रह मिनट के चढ़ने के बाद क्या होता है ना कि ये जब ऐसे छलांग मारेगा ना तो ये शीर्ष पकड़ लेता है, और जब शीर्ष पकड़ लेगा तो फिसलने का डर नहीं रहता है। तो ऐसे कंडीशन में टोटल हो जाएगा कि भाई इक्कीस मिनट में वो लक्ष्य को पूरा कर सकता है। सभी को समझ में आ गया यस या नो? अब धीरे धीरे लग रहा है।
अब धीरे धीरे लग रहा है कि आप सफलताओं की ओर बढ़ रहे हैं। हाँ जी, और कोई मैसेज कर रहा है क्या आलतू फालतू? चलिए अगले प्रश्न पे आ जाए। नहीं, ऐसे सबको ब्लॉक नहीं किया करते हैं हम, मतलब कुछ वर्ड, मतलब आप पढ़ने आए हैं, सिंपल बात है। आप यहाँ पे पढ़िए, जितना सवाल करना करिए, मैं हूँ उसके लिए। अपशब्द का प्रयोग ना करें। जैसे एक स्टूडेंट को आज ब्लॉक किया गया तो बिहेवियर के ऊपर डिपेंड करता है। जी बिल्कुल, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, फटाफट बता दो। चार विकल्प के साथ आपके स्क्रीन के ऊपर ये प्रश्न काफ़ी बेहतरीन प्रश्न है। ये बहुत हाई लेवल के प्रश्नों हैं जी, बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे गए हैं जी। फिर से समझा देंगे, आराम आराम से बने रहो बस। आप इस वीडियो को दोबारा भी देख सकते हो कभी भी, as you like, as you wish. ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है जी, बिल्कुल। शेयर करिए कम से कम, शेयर का बटन दबाइए। चलिए करते हैं इस प्रश्न को सॉल्व। एक 80 मीटर ऊंचे खंभे पर एक बंदर एक मीटर में पांच मीटर, देखिए लक्ष्य क्या है, लक्ष्य है 80 मीटर का, जीरो मीटर से 80 मीटर तक का ये लक्ष्य है। और कह रहा है कि एक 80 मीटर ऊंचे खंभे पर एक बंदर एक मिनट में पांच मीटर चढ़ता है। देखिए एक मिनट में बंदर क्या करता है जी, पांच मीटर चढ़ता है, और अगले पांच मीटर चढ़ना यानी प्लस फाइव, अगले एक मिनट में बंदर दो मीटर नीचे फिसल जाता है, माइनस टू। तो बंदर ने दो मिनट में किया क्या, दो मिनट में बंदर चढ़ा तीन मीटर। लक्ष्य कि-, लक्ष्य कितना है, अस्सी का लक्ष्य है। तो आप क्या कर दीजिए, लक्ष्य है अस्सी अस्सी मीटर का लक्ष्य है भाई, अस्सी मीटर को बंद, सॉरी, अस्सी मीटर के ऊंचे खंभे पर बंदर को चढ़ाना है, अस्सी मीटर का। और मैंने क्या बोला था कि एक नया लक्ष्य बनाइए, और नया लक्ष्य में करना क्या है कि उस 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 डिस्टेंस को घटा देना है जिस जिस डिस्टेंस तक बंदर फिसल सकता है, सॉरी चढ़ सकता है। तो बंदर पाँच मीटर चढ़ सकता है, यानी पचहत्तर मीटर। अब देखो दो मिनट में, दो मिनट में तीन मीटर चढ़ सकता है बंदर। अब पचहत्तर मीटर चढ़ाइए तो कितना से गुना करेंगे, पच्चीस, तो इधर भी पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास मिनट में पचहत्तर मीटर। लेकिन आपको अस्सी चढ़वाना है तो यहाँ से यहाँ तक उसने पचहत्तर मीटर का छलांग चढ़ा दी, पचहत्तर मिनट में उस पचहत्तर मीटर में उसने पचास मिनट लिया, पचहत्तर। अब यहाँ से बंदर एक छलांग मारेगा और वो मार कितना सकता है, पाँच मीटर का, तो पाँच मीटर का छलांग मार देगा एक पाँच मीटर का छलांग, और कितने कितने मिनट में, एक मिनट में, यानी एक मिनट और लगेगा और कितना मीटर का छलांग मार देगा, पाँच मीटर का छलांग मार देगा। टोटल इक्यावन मिनट में अस्सी मीटर का छलांग, अस्सी मीटर की दूरी को तय कर देगा। तो इक्यावन मिनट है ऑप्शन में, बन रहा है अब अब लग रहा है मजा आ रहा है, नहीं क्या बात है, नहीं अब आज लग रहा है कि आज कुछ सीखा है आपने। और बहुत बहुत बार इस तरह के प्रश्न पूछे गए हैं, चाहे वो रेलवे का एग्जाम हो, अभी देखिए एसएससी जीडी आने वाला है, आ, अभी रेलवे ग्रुप डी चल रहा है, पता नहीं कब रेलवे ग्रुप डी में ये प्रश्न पूछ दे, कब जीडी में पूछ दे, ठीक है। आ, बहुत बार इस तरह के प्रश्न एलडीसी में पूछा गया है, यूडीसी में पूछा गया है। तो मैं एक बेहतर आपको कॉन्सेप्ट दे रहा हूँ आज के लिए, और इस प्रश्न को, आज के क्लास को अगर आप इग्नोर करते हैं तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है आपके साथ, कहीं ना कहीं जाके आप फंसोगे, ठीक है, एम आई राइट? तो ये प्रश्न कई बार बिहार बिहार सीजीएल आ चुका है, बिहार एसएससी आने वाला है और बहुत सारा दिल्ली पुलिस चल रहा है, तो हर एग्जाम के लिए संपूर्ण है निचोड़, ठीक है। तो क्यों इधर उधर भागना, क्यों कोचिंग करना, ट्यूशन करना, रोज दस दस किलोमीटर पाँच किलोमीटर दौड़ के जाना, दौड़ के आना, जब हम खुद आपके पास पहुंच जाते हैं, आपके घर घर, ठीक है। मोदी जी ने कहा है घर घर तिरंगा लहराइए, तो भाई सिर्फ घर घर तिरंगा लहराने से कुछ नहीं होता है, घर घर शिक्षा को भी पहुंचाना होता है, जो शायद मोदी जी करे या ना करे, हम तो कर रहे हैं आपके लिए, एम आई राइट? तो मोदी जी का अलग काम है, हमारा अलग काम है। अब पता नहीं सफलता किनको मिलती है, उनको मिलती है, हमें मिलती है, वो अलग बात है कि उनका लेवल बड़ा है, हमारा लेवल छोटा है, लेकिन घर घर दीप तो हम ही जला रहे हैं, आप तो सिर्फ कह रहे हैं, आप भी जलाइए तो और अच्छी बात है। ऐसा नहीं कि हम उनका विरोध कर रहे हैं, लेकिन आप करिए काम, ऐसा करिए। जी एमटीएस में भी पूछेगा संजय, गुड आफ्टरनून, बहुत बढ़िया। मोहित चौरसिया, कशिश गुप्ता, प्रॉफिट लॉस पढ़ाइए जी, बिल्कुल प्रॉफिट। आप लोग सफलता बैच क्यों नहीं लेते हैं? उसमें देखिए एकदम बिल्कुल शुरू से पढ़ाया जाएगा, ratio, mixture, alligation, average, percentage, profit loss, time and work, time and distance, train related, boat and stream, C I, S I, trigonometry, geometry, mensuration, height and distance, एक कंप्लीट पैकेज वहां पर आपको मिल रहा है, ठीक है।
भाई जो अंकित बोल रहा है वो ऑलरेडी क्लास हो चुका है यूट्यूब पे जी। तो आप, आप लोग सफलता बैच लीजिए, ठीक है। एक बंदर पहले मिनट में 12 मीटर चढ़ता है तथा दूसरे मिनट में 3 मीटर फिसल जाता है। 90 मीटर के ऊंचे खंभे में कितना समय लेगा? एक बेहतर सवाल है आपके लिए, बनाइए। ऑप्शन भी है, ये बहुत अच्छी बात है आपके लिए। आप बनाएं, ठीक है, आप बनाइए, फिर हम इस पर डिस्कस करते हैं। ओके, चलिए बना दिया आप लोगों ने, लग रहा है कि उत्तर हो गया आप लोगों से। आइए चलिए देखते हैं कि क्या सही उत्तर है। बंदर का लक्ष्य कितना है जी? बंदर को चढ़ना है 90 मीटर का खंभा, यानी 0 मीटर से 90 मीटर का ये टारगेट है। और बंदर के साथ कंडीशन क्या बोल रहा है कि बंदर एक मिनट में वो क्या कह रहा है कि भाई 12 मीटर चढ़ रहा है, यानी 12 मीटर चढ़ रहा है, और चढ़ना यानी प्लस का साइन लगाइए, और अगले एक मिनट में वो कितना फिसल रहा है, 3 फिसल रहा है, यानी माइनस थ्री। टोटल बंदर ने लिया 2 मिनट, और 2 मिनट में बंदर का हुआ 12 में से 3 गया, 9 मीटर का लक्ष्य ले रहा है। अब देखिएगा हमें करना क्या है, बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है कि आपको एक, आपका लक्ष्य कितना है, आपका लक्ष्य है 90, लेकिन आप एक नया लक्ष्य बनाइए, और नया लक्ष्य क्या होना चाहिए, जो आप बंदर चढ़ने वाला जो टारगेट है कितना चढ़ रहा है 12, वो आप घटा दीजिए, आपका लक्ष्य 78 है। जरूरी नहीं कि 78 है, बढ़ा घटा भी सकते हैं थोड़ा मोड़ा, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए कि 2 मिनट, अच्छा लक्ष्य, नया लक्ष्य मैं यहाँ लिख दूं, कैसे हुआ नया लक्ष्य, आप समझ रहे हैं ना, नया लक्ष्य 90 माइनस बारह अठहत्तर, ठीक है। ये मैं इधर साइड में लिख देता हूं और मैं इसको मिटाता हूं ताकि यहाँ पे थोड़ा सा बोर्ड खाली हो सके। अब देखिए 2 मिनट में 9 मीटर, आपको इसके आसपास चलना है, तो आप ऐसा करिए ना कि अठहत्तर तो कभी आ नहीं सकते हैं क्योंकि नौ अठी बहत्तर, नौ नौ इक्यासी। तो ऐसा करते हैं कि वो आप कर लेते हैं ना, हम्म, आ, ऐसा करिए कि नौ से गुना करिए, इधर भी नौ से, तो नौ दूनी अट्ठारह मिनट, और अट्ठारह मिनट में नौ नमा, अट्ठारह मिनट में नौ नमा इक्यासी मीटर। अब देखिए अगर आपके मन में एक सवाल चल रहा है कि सर बंदर एक मिनट में बारह चढ़ रहा है, तीन निकल रहा है, यानी दो मिनट में नौ मीटर फिसलेगा, आई मीन होगा। लेकिन यहाँ पर देखिए कि आपने बंदर ने लिया कितना, अट्ठारह मिनट, और अट्ठारह मिनट में इक्यासी मीटर। देखो ध्यान से समझो, ठीक है, बंदर ने एक मिनट में वो बंदर बारह चढ़ रहा है और अगले एक मिनट में तीन फिसल रहा है, तो टोटल दो मिनट में नौ मीटर। और मैंने बोला कि एक नया लक्ष्य बनाइए, और नया लक्ष्य कैसे बनेगा, टोटल लक्ष्य में जो चढ़ने वाला जो टारगेट रहता है उसको घटा दीजिए अठहत्तर। अब अठहत्तर तक तो आप जा नहीं सकते क्योंकि दो मिनट में नौ मीटर, तो नौ अठी बहत्तर, नौ नौ इक्यासी, तो हमने अट्ठारह मिनट में इक्यासी मीटर। अब बंदर क्या होगा, मान लीजिए कि बंदर यहाँ से यहाँ तक पहुंच चुका है, कितने मिनट में, अट्ठारह मिनट में बंदर ने कितना मीटर का लक्ष्य हासिल कर दिया जी, इक्यासी मीटर का लक्ष्य। अब आप बताइए कि अगर बंदर यहाँ से एक छलांग मारेगा तो ये नौ मीटर का छलांग नहीं मारेगा, बंदर कितने मीटर का छलांग मार सकता है, बारह मीटर का। लेकिन हमारा लक्ष्य यही है ना, हमारा तो इतना ही काम है, लेकिन बंदर यहाँ तक फंस लेगा। तो अब आप बताइए कि बंदर बारह मीटर में कितना टाइम लेता है, एक मिनट में ना, एक मिनट में बारह, या कहिए कि बारह मिनट में ये बारह मीटर का लक्ष्य हासिल करने के लिए बंदर को लगता है साठ सेकेंड, लेकिन हमको एक मीटर का हासिल करवाना हो, ए, हाँ बारह में एक में, तो साठ बटे बारह, और आपको कितना नौ ही मीटर का लक्ष्य बच रहा है ना जी, क्योंकि इक्यासी मीटर तो आप चल ही चुके हैं। तो आप इसको ऐसे कर दीजिए, साठ गुने बारह गुने नौ, बारह पच्चीस साठ, नौ पचे पैंतालीस, क्या मिनट की सेकेंड, सेकेंड नहीं, आप देखिए ना, आप खुद ही सोचिए कि बारह मिनट में बारह मीटर के लिए साठ सेकेंड, हमको तो नब्बे मीटर पहुंच, फंस, उछलवाना है यहाँ से, तो यहाँ से यहाँ जब ये नौ मीटर का एक छोटा सा छलांग मारेगा ना तो पैंतालीस सेकेंड ले लेगा यहाँ पे समय, ठीक है, कितना ले लेगा जी, इधर लिख देता हूँ मैं, पैंतालीस सेकेंड, यहाँ पे पैंतालीस सेकेंड का समय ले लेगा, ठीक है। तो अब टोटल बंदर समय लेगा कितना, ठीक है, अब टोटल बंदर इधर पैंतालीस सेकेंड ले लेगा, तो अब टोटल बंदर लेगा नौ मिनट, इधर कितना हुआ, इधर अठारह मिनट है ना, अठारह मिनट और पैंतालीस सेकेंड आओ, क्योंकि उसको एक छोटा सा ऐसे छलांग मारना है एक छोटा सा, तो अठारह मिनट पैंतालीस सेकेंड, सॉरी।
पैंतालीस सेकेंड है ऑप्शन में, देखिए कहीं ना कहीं तो जरूर होगा। कौन सा है? हाँ बी। किसी स्टूडेंट का आया था? से यस या नो? अट्ठारह मिनट पैंतालीस सेकेंड आया है। एक बार वीडियो को लाइक करिए, सभी लोग वीडियो को लाइक करिए और एक बार बोलिए ये समझ में आया है आप नहीं समझ में आया? हाँ या ना का उत्तर जवाब दीजिए सभी लोग, जल्दी से रिप्लाई करिए, वेट कर रहे हैं आपके रिप्लाई का। आप समझे या नहीं, बस हाँ या ना मुझे जानना है, जल्दी से जवाब दीजिए। आप समझे या नहीं, जल्दी, टू फास्ट, जल्दी रिप्लाई करिए, reply. I am waiting your reply my dear students. हम आपके प्रश्न के, आपके उत्तर की प्रतीक्षा कर रहे हैं। बहुत बढ़िया, क्या बात है, मजा आ रहा है। सिर्फ एक ही स्टूडेंट को अभी तक नहीं समझ में आया, राम प्रताप रमन। भाई इसका ध्यान यहाँ पे नहीं होगा, हमारे ऊपर नहीं है, ये हमारे बस की बात नहीं है फिर अगर नहीं समझ रहे तो। टेन का मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, आई हैव नो आइडिया कि हम कर सकते हैं या नहीं। बस एकाक दो बच्चे हैं जिनको नहीं समझ में आया, बाकी 95% स्टूडेंट समझ चुके हैं। लीजिए अगला सवाल, जल्दी बनाइए। यहाँ देखिए समय की पाबंदी है, समय को देखते हुए बनाइएगा। चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर है, ऐसे ही डायरेक्ट उत्तर मत कर देना है, आराम आराम से सीखते हुए। चलिए उत्तर करते हैं हम इसका सॉल्यूशन। कह रहा है एक बंदर जो है वो 80 फीट ऊंचे खंबे को चढ़ता है। लक्ष्य क्या है जी? 80 फीट, जीरो से 80, 80 फीट ऊंचे लंबे को चढ़ने का ऊंचे खंबे पर चढ़ने का प्रयत्न कर रहा है। वह एक मिनट में 8 फीट फिसलता है। समय सिर्फ एक ही मिनट है, ध्यान से देखिएगा।
एक मिनट में आठ फीट उछलता है और फिसल कर दो, छह फीट नीचे आ जाता है। यानी उसी एक मिनट में छह फीट नीचे आ गया। ऐसा नहीं कि अगले मिनट में बोल रहा है, पहले हर प्रश्न में क्या आ रहा था कि एक मिनट में फिसल रहा था, एक मिनट में चढ़ रहा था और अगले मिनट में फिसल रहा था, लेकिन इस बार अगला मिनट का समय नहीं दे रहा है। कह रहा है एक बंदर 80 फीट ऊँचे खंबे पर चढ़ने का प्रयत्न कर रहा है, वह एक मिनट में आठ फीट आठ फीट चढ़ जाता है, लेकिन लेकिन फिसल कर छह फीट नीचे आ जाता है। यानी यहाँ पर हम एक मिनट जो पहले ऐड कर रहे थे अब ऐड नहीं करेंगे क्योंकि इसमें दो मिनट का टाइम दिया ही नहीं है। तो फाइनली ये बंदर जो है वो एक मिनट में छः में आठ में से छः गया, कितना फीट? दो फीट का लक्ष्य हासिल करेगा। एक मिनट में कितना फीट का लक्ष्य हासिल करेगा? दो फीट का। अब आपको मैंने बोला है कि आप एक नया लक्ष्य बनाइए, और नया लक्ष्य क्या है? वो नया लक्ष्य ये है कि टोटल लक्ष्य में जो चढ़ने वाला है कितना? आठ, आप उसको घटा दीजिए। चढ़ने वाला कितना है? आठ है, यानी बहत्तर मीटर आपको चढ़ाना है। अब बताइए कि एक मिनट में बहत्तर मीटर नहीं, सॉरी फीट, ठीक है, बहत्तर फीट आपको चढ़ाना है, तो एक मिनट में दो फीट, तो आप बताइए कितना से गुना कर दे कि बहत्तर हो जाए? छत्तीस से गुना करिए ना, छत्तीस फीट, तो इधर भी छत्तीस, यानी हम कहेंगे कि सर छत्तीस मिनट में छत्तीस दूनी बहत्तर फीट। अब ये क्या करेगा कि ये छत्तीस मिनट में बहत्तर फीट तो ये चल चुका है, बहत्तर फीट तो ये चढ़ चुका है। अब एक छोटा सा यहाँ पे छलांग मारेगा और वो छलांग आपको पता है कि बंदर आठ फीट चढ़ सकता है, तो आठ फीट और चढ़ जाएगा और कितना मिनट लेगा? एक मिनट लेगा। कहीं फिसलने वाला? अरे फिसलेगा तब ना जब उसको पकड़ने में नहीं बनेगा, यानी एक मिनट और लेगा और ये कितना फीट का छलांग मारेगा? आठ फीट का, यानी छत्तीस और एक सैंतीस मिनट में अस्सी फीट का छलांग मार देगा, अस्सी फीट का ये लक्ष्य हासिल कर लेगा और इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सैंतीस मिनट। इस प्रश्न का सही उत्तर है। बिल्कुल जोरदार सवाल और बिल्कुल बेहतर तरीके से इसका सॉल्यूशन आ रहा है। मजा, क्या बात है। इक्यावन वाले बच्चे गलत है जी। वीडियो को शेयर करिए जी, बिल्कुल बिल्कुल। जस्सी कुमार, वीडियो को शेयर करो बच्चा, वीडियो शेयर करिए। अगला सवाल रखिए स्क्रीन पे, इसको उतार लिया आपने। ये बिल्कुल हाई लेवल कॉन्सेप्ट है, हर एग्जाम में पूछेगा और जो इस क्लास को पूरा कर लेगा दोबारा कभी दिक्कत नहीं होगा इसको इस तरह के प्रश्नों को सॉल्यूशन करने में। और, और हाँ, ट्रिक से भी बना पाओगे आप, ठीक है। राम प्रताप रमन बाबू आ गया समझ में? नंदू नंदनी, भाई नाम तो बड़ा प्यारा है। चलिए आ गया समझ में। अगले प्रश्न पे आते हैं।
Ready for the next question. चलिए बढ़ते हैं। कितने समय में एक बंदर 90 फीट के लंबे पेड़ के शीर्ष को छू लेगा यदि वह एक सेकंड में छह फीट उछलता है और तुरंत चार फीट गिर जाता है? यहाँ पे दो सेकंड नहीं, सिर्फ़ एक ही सेकंड का समय है। बनाइए जल्दी जल्दी उत्तर। कितने समय में एक बंदर 90 फीट लंबे पेड़ पर के शीर्ष को छू लेगा यदि वह एक सेकंड में छह फीट उछलता है और तुरंत चार फीट गिर जाता है? सभी बच्चे सी उत्तर मार रहे हैं, ठीक है। चलो तो अब हम ऐसा करते हैं कि लक्ष्य क्या है? लक्ष्य है नब्बे नब्बे फीट, लेकिन हम एक नया लक्ष्य बनाते हैं और वो नया लक्ष्य है नब्बे माइनस उछलने वाला कितना? छह है ना, चौरासी फीट का लक्ष्य बनाइए। और आपके साथ कंडीशन ये बन रहा है कि आप एक मिनट में पहले छह फीट उछल रहे हैं, प्लस सिक्स, और फिर अगले एक मिनट में चार फीट गिर, अच्छा अगले एक मिनट नहीं, उसी में आप चार फीट गिर रहे हैं, यानी टोटल एक मिनट में आप कितना, दो फीट का समय ले रहे हैं और आपको चौरासी फीट तक चौराना, चलाना है तो बयालीस से इधर भी गुना करिए, बयालीस से इधर भी गुना करिए, यानी बयालीस मिनट में चौरासी फीट। और अब आप देखिए कि बंदर को एक यहाँ से छः फीट का छलांग मंगवा, मरवाएँगे और एक मिनट लगेगा और बंदर छः फीट का छलांग, यानी नब्बे मिनट में, सॉरी, नब्बे फीट के लक्ष्य को बंदर जो है वो बयालीस और एक तैतालीस मिनट में लक्ष्य को पूरा खेड़ देगा। यहाँ तक क्लियर है? अच्छा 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 सेकंड है, ओके ओके, कोई बात, अरे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हाँ कोई बात नहीं, अच्छा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, जहाँ मिनट है उसको सेकंड कर लीजिए, जहाँ मिनट है उसको सेकंड कर लीजिए सब लोग। जी जी जी, ध्यान नहीं रहा हमारा, जहाँ मिनट है वहाँ सेकंड कर लो, उतना तो कर ही सकते हो आप लोग। मैंने तो एक बेस तैयार कर दिया आपके लिए, उत्तर तो आप खुद ही कर सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाएँ। अच्छा, आज के बाद लगता है कभी कभी इस तरह का प्रश्न छूटेगा फ्यूचर में, कभी भी इन फ्यूचर, कभी भी कोई भी बड़ा एग्जाम हो या छोटा, लगता है कभी छूटेगा? छूटने की गारंटी नहीं, छूटने की गारंटी ले रहे हैं हम आपके लिए। चलिए, छोटा सा सवाल है, कोई खास है नहीं। सफलता बैच जो आपके ड्रीम क्लासेस के ऑफिशियल एप्लीकेशन पे है, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है एप्लीकेशन का, सभी बच्चों से अनुरोध है कि वो ड्रीम क्लासेस का ऑफिशियल एप्लीकेशन जरूर इंस्टॉल करें प्ले स्टोर से। और कौन सा बैच ज्वाइन करना है जी? सफलता बैच इंस्टॉल करना है, पेड कोर्स में जाना है, कॉम्पिटेटिव में जाना है। और सफलता बैच पर आज आखिरी दिन है ऑफर का, 50% का डिस्काउंट है और उस ऑफर का फायदा उठाइए। कौन सा बैच? बैच का नाम है जी सफलता बैच। सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। मैथ और रीजनिंग दोनों की तैयारी हम खुद करवा रहे हैं। वैलिडिटी, वैलिडिटी 12 महीना या कहिए हाँ 12 माह, लाइव के साथ साथ रिकॉर्डेड भी होगा, ठीक है, लाइव के साथ साथ रिकॉर्डेड भी होगा। और ये है helpline seven three three eight five eight six two double zero seven three three eight five eight. Application कौन सा है जी? एप्लीकेशन।
Dream classes official. Fees कितनी है? फीस है नौ सौ निन्यानवे बैच की, लेकिन फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट अभी मिल रहा है कितने में? मात्र चार सौ निन्यानवे में, पूरा एक साल। कहिएगा सर मैथ पढ़ाते पढ़ाते आपने तो बैच पढ़ा दिया। <laughs> ठीक है, चलो उत्तर करो जल्दी जल्दी से। सभी लोगों ने उत्तर कर दिया, कुछ बच्चे ग्यारह मिनट को टिक लगा रहे हैं। अच्छा, जिसको भी दिक्कत है आप इस नंबर पे कॉल तो कर सकते हैं ना, कॉल व्हाट्सअप जो भी है। मैं बढ़िया से नंबर लिख दूं, पता चला कि नंबर सही से। Six two double zero seven three three eight five eight. Call या व्हाट्सअप कुछ भी कर दीजिए, हमारी टीम तुरंत रिप्लाई करेगी। अच्छा, फास्ट क्लास करवाए, कम से कम बच्चे को बनाने तो दो। कुछ बच्चे ग्यारह मिनट लिख रहे हैं, सब तो लिख ही नहीं रहे हैं। चलो देखते हैं क्या सही उत्तर है इस प्रश्न का। आइए, जिसको लेना है वो पीछे जाके स्क्रीनशॉट ले लो क्लास का। पंद्रह मीटर लंबा, देखिए लक्ष्य क्या है जी? लक्ष्य है पंद्रह मीटर। नया लक्ष्य क्या होगा? जो उछलने वाला टारगेट है उसको घटा दीजिए, पंद्रह माइनस तीन, पांच मीटर फिसल चढ़ रहा है, दस मीटर। अब देखिए कि वो कह रहा है कि चढ़ने और फिसलने का क्रम प्रत्येक एक एक मिनट में, मतलब एक मीटर चढ़, एक मिनट में चढ़ रहा है और एक मिनट में फिसल रहा है। चढ़ रहा है कितना? प्लस फाइव, और फिसल रहा है कितना एक मिनट में? माइनस थ्री। तो टोटल वो दो मिनट में कितना? दो मिनट में दो मीटर। तो अब पाँच से गुना करिए, पाँच से इधर भी गुना करिए, क्योंकि पहले तो लक्ष्य यहीं तक लेके चलना है ना, तो पाँच से गुना करेंगे तो दस मिनट में दस मीटर। अब अब आप देखिए कि दस मिनट में दस मिनट में दस मीटर, अब आपको पहुंचना कितना है? पंद्रह मीटर ना, तो बंदर कितना का छलांग मार सकता है? पांच मीटर का, और पांच मीटर का छलांग मारने में कितना? एक मिनट लगेगा, यानी टोटल ग्यारह मिनट में वो लक्ष्य को भेद देगा। सही है? हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। अब दो चार प्रश्न और रह गए हैं, तो ये ग्यारह मीटर, ग्यारह मिनट हो गया इस प्रश्न का सही उत्तर। चलो ग्यारहवा सवाल।
चलिए देखते हैं, फटाफट करते हैं। लक्ष्य क्या है? लक्ष्य है चौदह मीटर का, और पहले मिनट में दो मीटर आ, पहले मिनट में दो मीटर चढ़ता है, यानी एक मिनट में दो मीटर चढ़ा और फिर एक मिनट में एक मीटर फिसल गया, तो प्लस टू माइनस वन, यानी टोटल दो मिनट में एक मीटर का काम हुआ जी। और नया लक्ष्य क्या हो गया? चौदह मीटर का लक्ष्य था, लेकिन यहाँ पर चढ़ रहा है कितना? दो, तो चौदह में दो घटाइए, बारह मीटर का नया लक्ष्य। अब बताइए दो मिनट में एक मीटर, तो बारह मीटर में बारह से इधर भी गुना करिएगा, बारह से इधर भी गुना करिएगा, चौबीस मिनट में बारह मीटर। अब क्या होगा कि यहाँ पर एक छलांग मारेगा बंदर, और वो छलांग रहेगा एक मिनट वाला, और कितने मीटर का छलांग? दो मीटर का, यानी पच्चीस मिनट में बंदर जो है वो लक्ष्य को भेज देगा चौदह मीटर के लक्ष्य को। लीजिए ये हुआ उत्तर सही सही, वो भी एकदम बिल्कुल गति में, ठीक है। बारह मार दिया ना, बारह के बाद वो दो ही मीटर का छलांग मार सकता है ना, और दो मीटर का छलांग मारने में एक मिनट, तो बारह के बाद सॉरी बारह दो चौदह मीटर, और उधर चौबीस मिनट ले चुका चुका था, तो एक मिनट और लेगा। मजा आ रहा है? आपके जितने भी साथी गण हैं सबके पास ये वीडियो शेयर जरूर करिएगा, ठीक है, ताकि आप भी जुड़े और आपके साथ जितने भी। एक बच्चा लिख रहा है सैंतीस मिनट, भाई मोहम्मद कहाँ से सैंतीस आपने लाया? सैंतीस तो ऑप्शन में भी नहीं है। चलो दसवें प्रश्न की बात करें। सतासी मीटर ऊंचे चिकने खंबे पर एक बंदर पहला मिनट आठ मीटर चढ़ता है और दूसरे मिनट में तीन मीटर फिसल जाता है। एक एक मिनट के अंतराल पर चढ़े, यानी लक्ष्य क्या है? लक्ष्य है सतासी, लेकिन अब कितना रह गया फिलहाल के लिए? हालांकि चलना तो सतासी ही है, चढ़ कितना रहा है? आठ, यानी सेवेंटी नाइन का आप लक्ष्य बनाइए, उनासी अस्सी कुछ भी हो, ठीक है। अब एक मिनट में बंदर क्या कर रहा है? आठ मीटर चढ़ रहा है, प्लस एट, और अगले एक मिनट में तीन फिसल रहा है, माइनस थ्री। टोटल दो मिनट में कितना बंदर ने किया? पांच मीटर। अब आप देखिए पंद्रह पचे पचहत्तर, ज्यादा लीजिए ज्यादा बेटर रहेगा, सोलह से गुना करिए, सोलह गुने सोलह, सोलह दूनी बत्तीस मिनट में सोलह पचे अस्सी मीटर का लक्ष्य किया हासिल जी। अब आप बताइए कि इसको चढ़ना कितना है? सतासी मीटर का, और बंदर पहले मिनट में कितना मीटर? आठ मीटर। तो आप बताइए कि बत्तीस मिनट हो गया, तो बत्तीस के बाद ही ना, क्योंकि एक मिनट में एक मिनट में बंदर आठ मीटर चढ़ता है, प्लस एट मीटर। और आप बताइए कि दो एक मिनट में आठ चढ़ा, एक मिनट में तीन फिसला, दो मिनट में बारह, सोलह पचासी, यानी बत्तीस मिनट में अस्सी मीटर। अब अगर बंदर को एक छलांग मरवाते हैं तो वो आठ मीटर का छलांग मारेगा, लेकिन हमको अस्सी से जाना है कहाँ तक, सतासी। हमें तो सात मीटर से ही मतलब है ना, लेकिन वो मारेगा आठ मीटर का, तो यानी तैतीस मिनट पूरा नहीं होगा। हम कह सकते हैं कि बत्तीस मिनट के बाद यानी तैतीसवें मिनट में वो छलांग पूरा कर देगा। हाँ, बत्तीस मिनट तो हो ही गया, बत्तीस में तो अस्सी मीटर ही चढ़ा, चढ़ाना तो सतासी है, तो बत्तीस के बाद यानी तैतीसवें मिनट में वो लक्ष्य को भेद देगा, लक्ष्य को बत्तीस मिनट, अरे नहीं बत्तीसवें भी नहीं, बत्तीसवें का मतलब है कि उसने बत्तीस पूरा नहीं किया, तैतीसवें मतलब बत्तीस पूरा करके वो तैतीस, गलत है जी प्रियंका, तैतीसवां आंसर होगा, बत्तीसवां मतलब बत्तीस पूरा नहीं हुआ है, ठीक है, बत्तीसवां, पंद्रहवा मतलब क्या, क्या पंद्रहवें की ओर भाग रहे हैं, पंद्रह पूरा नहीं हुआ है। सब लोग सहमत हैं हमारी बात से? Thirty three is the right answer of this question, से यस या नो? हाँ या ना, जल्दी करिए, अगला सवाल स्क्रीन पे रखते हैं जी। ट्वेंटी थर्टी टू प्लस यानी तैतीसवें मिनट में, ये आपका सही उत्तर है इस प्रश्न का। कोई संदेह? अरे अब सहमत है या नहीं, बस हाँ या ना तो बोलो ताकि हम अगला सवाल आपके स्क्रीन पे रखें। चलो एक बच्चा तैतालीस सेकेंड लिख रहा है। भाई एक बार फिर से बताने से बढ़िया है कि एक बार आप वीडियो फिर से देख लीजिए ना, बहुत आसान तरीके से मैं बता रहा हूँ, कोई हाई लेवल का नहीं बता रहा हूँ कि आपके ऊपर ऊपर बाउंस करे। मैं उस लक्ष्य से पढ़ाने आता ही नहीं हूँ कि आपको समझ में ना आए। वैसी शिक्षा किस काम की जो सिर्फ हमारे लिए हो, आपको समझ में ना आए। अगला सवाल, ये लास्ट क्वेश्चन है इलेवन, इसको कर दीजिए, आज का टॉपिक खत्म। फटाफट बताइए। तो डेसीमीटर, डेमी का मतलब हो गया डेसीमीटर। चलिए ये एक बेहतर सवाल कि एक छह मीटर लंबे खंबे पर एक घोंघा नौ डेमी, डेमी का मतलब होता है डेसीमीटर, ठीक है, और एक डेसीमीटर में, सॉरी एक मीटर में दस डेसीमीटर होता है, ये बात क्लियर है। एक मीटर बराबर दस डेमी। डेमी का मतलब है decimetre. Kilo, hecto, deca, gram, milli, centi, deci, gram, ये आपने पढ़ा होगा बचपन में ही, नहीं? तो सवाल बहुत बेहतर है, कह रहा है, ठीक है, कि छह मीटर लंबे एक खंबे को, अब एक मीटर में छः दस डेमी हो गया तो क्या छह मीटर बराबर साठ डेसीमीटर लिख सकते हैं? लिख सकते हैं ना? चलिए, अब छह मीटर लंबे खंबे पर एक घोड़ा, घोंघा घोंघा जो नहीं होता है जो पानी में रहता है, नौ डेमी चढ़ने के बाद, यानी एक अच्छा अंतर पर इस गति को वह शीर्ष करता है, मतलब एक मिनट में पहले कितना चढ़ा? नौ डेमी, ठीक है, नौ डेमी चढ़ा और अगले एक मिनट में ये प्लस नौ हो गया और अगले एक मिनट में दो डेमी फिसल गया, ठीक है, दो डेमी फिसल गया। तो आप बताइए कि घोंघे ने कितना समय लिया? दो मिनट, और नौ में से सात गया, दो गया, सात डेमी। अच्छा, नया लक्ष्य क्या होना चाहिए जी? आ, आप ये नौ घटा दीजिए तो नया लक्ष्य ऐसे लिखिए ना यहाँ पे, ओहो सॉरी, लक्ष्य कितना था? लक्ष्य था साठ, और अब हालांकि साठ ही करना है, लेकिन फिलहाल के लिए कितना, नौ कर रहा है ना, चढ़ रहा है, तो इक्यावन। तो अब देखिए कि दो मिनट में साठ डेमी, अब आप सात में कितना से गुना करें कि इक्यावन के आसपास चला जाए, सात सते उनचासी होगा, तो काम नहीं चलेगा, उसके अगला लेना होगा। आठ से गुना करिए, इधर भी आठ से गुना करिए, सोलह मिनट में छप्पन डेमी, छप्पन डेमी। अब देखिए, अब आपको कितना डेमी भगवाना है, साठ तक जाना है ना, तो अब आपको कितना बच रहा है, शेष बच रहा है चार, चार डेमी। अब देखिए पॉइंट में हम उत्तर इसलिए नहीं लिखेंगे। और घोंघा चढ़ कितना सकता है, मतलब इसका, इसकी क्षमता कितनी है, क्षमता है नौ डेमी का। आपके पास शेष चार डेमी चढ़वाना है, लेकिन आपकी क्षमता है नौ डेमी। तो आप बताइए कि आपका, आपकी क्षमता दस किलोमीटर है और आप आज दो ही किलोमीटर भागे हैं, तो उसका अगर एक रेशियो निकाला जाए तो टू रेशियो टेन यानी टू, दो बटे पाँच। तो ऐसे में अगर समय की बात करें तो समय बराबर जो आपकी क्षमता है, सॉरी, जो आप जितना आप कर सकते हो और जो आपकी क्षमता है, सॉरी, ठीक है, आप उन दोनों को ऐसे भाग दे सकते हैं। यानी कितना समय लगेगा, आ, कितना मिनट और लगेगा। अगर समय की बात करें तो सर आ, चार भाग सकता है नौ में, ठीक है, तो सोलह पूर्णांक चार बटे नौ डे नौ मिनट, ये इस प्रश्न का सही उत्तर है। अब इसको साठ से गुना करिएगा तो चार बटे नौ को हम सेकंड में भी ला सकते हैं।
एक बार सभी बच्चे बोल देंगे कि समझे या नहीं समझे इस प्रश्न को, हाँ या ना? क्वेश्चन बिल्कुल सही है और उत्तर भी बिल्कुल सही ढंग से हमने आपको बताया है। सीख चुके हैं सभी स्टूडेंट, मजा आया? चलिए, अरे बच्चा डेमी को ही डेसीमीटर बोला जाता है। <laughs> डेसी को डे का ऊपर लगाए, ये हुआ डेसीमीटर, उसी को शॉर्ट में डेमी लिखा जाता है। क्या आप लोग ज्ञान का भंडार आप अपने पास रखे हो। देखिए क्लास का एक टाइम अभी फिक्स नहीं हुआ है, लेकिन कुछ ही दिनों में हम आपके लिए एक नया, एक बेहतर टाइम टेबल बना देंगे, जिसके थ्रू आप यूट्यूब के ऊपर मुफ्त में आप हमसे पढ़ाई कर सकते हैं। बाकी आप सफलता बैच को ज़रूर लीजिएगा। हम लोग बहुत सारे नोटबुक का भी नोट भी हम लोग बना रहे हैं, बहुत जल्द आपके पास घर घर में नोट्स पहुंचेगा हमारे थ्रू, जो हम बिल्कुल हैंड रिटन तैयार कर रहे हैं। वो नोट्स कुछ ही क्षणों में, कुछ ही समय में, क्षणों में नहीं कर सकते, कुछ ही दिनों में बनकर वो तैयार हो जाएगा। आज का क्लास हम यहीं पे रहने देते हैं। Okay, bye bye, take care, best of luck. और अगले क्लास का इंतज़ार करिए जो बहुत स्पेशल होगा, इससे भी ज़्यादा।